हेलो जी, जय माता दी। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। बस मैं भी ठीक हूँ और स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर एक नए ब्लॉग में। आज ब्लॉग की शुरुआत हो रही है ये शाम के टाइम से। और मैं अभी पता क्या कर रही हूँ, कपड़े धोए थे, सुबह के धो लिए थे पर सूख नहीं रहे थे ये कपड़े, तो फिर से डाल रही हूँ क्योंकि अभी ना थोड़ा मौसम खुला था। मौसम खुला भी क्या है, देखो ना कितनी धुंध पड़ के रखी है, बड़ा ख़राब मौसम हो रखा है। और ऊपर से ये बरसात पता नहीं क्या करेगी, अभी तो शुरुआत ही है, बाद में ना जाने आगे आगे क्या होगा। और कपड़े मेरे पास ना ज़्यादा बच्चों के होते हैं, खासकर धोने के लिए। और ये गिल्ले थे, ये मैंने धोए थे तो ये तो सूख गए थे क्योंकि इनमें ना हल्की हल्की मैट होती है बाहर से, बस मैंने कवर इनको ना खुद ही चढ़ाए हुए। ये तो सूख गए थे, इनको मैं नीचे रख रही थी। और अभी मुझे ना बहुत सारा काम भी करना है और आगे मैंने रेसिपी शेयर की है आप लोगों के साथ में, तो प्लीज़ रेसिपी ज़रूर देखिएगा और सपोर्ट कीजिएगा मेरे चैनल के लिए, वीडियो शेयर कीजिएगा, लाइक कर दिया करें फ्रेंड्स। आप सभी लोग जितने लोग आप वीडियो देखते हैं ना, अगर आप सभी लोग लाइक कर दें तो वीडियो शेयर करने की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एक लाइक से आपका जो लाइक होता है ना, जितने आपके लाइक होंगे उतनी ही ज़्यादा वीडियो हमारी जो है वो आगे लोगों तक सजेशन में जाएगी। और सच में मैं पता है क्या सोच रही हूँ, <laughs> मैं सोच रही हूँ मेरे दस हज़ार सब्सक्राइबर हो जाए, बस ऐसे नहीं है पर देखने को ना अच्छे लगेंगे, है ना। <laughs> क्योंकि सोच रही हूँ हो जाए और आप लोग करवाओगे, मुझे पता है आप लोगों का सपोर्ट आपका हमेशा रहता है मेरे साथ में, बस ऐसे ही बना रहे और माता रानी आपको ढेर सारी खुशियाँ दे आप सभी लोगों को, क्योंकि आपकी खुशियाँ हमारी खुशियाँ जब मिलकर के एक होती है ना, तभी तो ज़िंदगी जीने का मज़ा आता है। और मुझे किसी ने ना कमेंट करा था कि आप बोलते आप ना ससुराल मायके नहीं जाते आप, तो शायद वो मेरे साथ में नए जुड़े होंगे, कोई भाई लोग थे। तो वैसे तो मैंने बहुत सारी वीडियो भी डाली है और मेरे जो रेगुलर सब्सक्राइबर्स हैं ना वो जानते हैं, उनको पता है मेरे बारे में, पर मैं बता दूं आप लोगों को कि एक बार फिर से बता देती हूँ कि मैं मायके में ही रहती हूँ और क्यों रहती हूँ। अगर आपको डिटेल चाहिए होगी तो मिल जाएगी वीडियो में, अगर नहीं मुझसे ही सुनना चाहते तो फिर किसी दिन बता दूँगी, कमेंट कीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पर जो रेसिपी आधी कल मैंने शेयर की थी ना आप लोगों के साथ में, तो यही मैंने उसको ना धो करके फिर मैंने इसको उबालने छड़ दिया यहाँ पे। देखते हैं जब तक ये उबलता है ना तब तक मैं काम करूँगी। और यही तो फ़ायदा होता है ना, वैसे गैस ख़त्म होने का इतना दुख भी नहीं है। दुख तो होता है जब हम जिस चीज़ के आदी हो जाते हैं ना, उसके बिना हम रह नहीं सकते हैं। गैस ख़त्म होगी तो तभी पता चला गैस की कीमत क्या है। और गैस तो अभी दस ग्यारह तारीख से पहले नहीं आएगी, तब तक तो ऐसे ही करना पड़ेगा कुछ ना कुछ, नहीं तो फिर यहाँ से आठ दस किलोमीटर जाना सिलेंडर लेकर के फिर मुमकिन नहीं है। और इसको उबालेंगे, फिर उबालने के बाद में ना आगे का जो भी इसका प्रोसीजर होगा प्रोसेस तो मैं बताऊँ। उबालने के बाद में इसमें जो उबला हुआ पानी था वो मैंने साइड में निकाल दिया था। और ये देखिए चावल है, तो मैं ये चावल इसमें डाल दूँगी। और ये हींग, हल्दी और स्वाद अनुसार नमक डालना है इसमें। और पानी हमने अब इसमें इतना डालना है जितना कि हमारे जो चावल है वो पक जाए और ये ज़्यादा गीले भी नहीं रहे और ज़्यादा सूखे भी ना हो जाए। वो लगा देते हैं इसको फिर से ढक्कन और आग कर देते हैं थोड़ी तेज़, क्योंकि जो है वो सिलेंडर ख़त्म हो चुका है तो खाना बनेगा गैस के ऊपर नहीं बल्कि चूल्हे के ऊपर। और ये देखिए सुबह बारिश हुई है ना तो पीछे का पानी यहाँ पे आ रहा है। बड़ी दिक्कत है सच में, मैं इतनी परेशान हूँ ना इस पानी से और इस बारिश से। ये पीछे से आता है गली से, क्योंकि यहाँ डायरेक्टली पीछे रोड है। और फिर ना मैं सुबह जल्दी उठी फटाफट से, पतिदेव जी थे घर पे, वो नहीं होते ना घर पे आज, तो फिर मैं अकेले क्या करती। उनको मैंने बोला कि फटाफट से चलते हैं और ऊपर पानी आ रहा है, तो वहाँ पे ना हमने दीवार टाइप बनाई सड़क में, पर अब सड़क है, सड़क से पानी आएगा। हम इसकी ना बार बार शिकायत कर चुके हैं पर कोई सुनता नहीं है। तो इसको रख देते और फिर से ना थोड़ा काम कर लेते हैं। मुझे ना सड़क में जाना है अभी ऊपर, सवा सात हो जी हो गए हैं जी, और साढ़े सात बस का टाइम होता है, तो बस में आएगा डिपो का राशन, पतिदेव जी ने भेजा हुआ है। वो दिन को निकल गए थे काम के लिए, सुबह तो नहीं जा पाए, बस भी छूट गई, भारी बारिश हो रही थी। तो फ़ोन आया था कि राशन मैंने बस में भेजा है। यहाँ पर जो है हमारा जो साग है ना वो बन के तैयार हो चुका है और जो चावल थे वो बिल्कुल पक चुके हैं। आपको मैं बैक कैमरे से दिखाती हूँ। ये फ्रेंड्स ये पक करके तैयार हो चुका है और इसमें सिर्फ और सिर्फ तड़का लगाना है अब हमारे को, तो ठंडा होने देते हैं इसे और तब तक रोटी बनाने की तैयारी कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स ये ठंडा हो गया है और ये बहुत ही गुणकारी चीज़ है, अपने घर की है, अपने खेतों की है और ऐसी चीज़ें ना हमें मार्केट में नहीं मिलती, बाज़ार में पैसे दे करके भी ये चीज़ नहीं मिलती है हमारे को। अब हमने इसमें लगाना है तड़का। तड़के की तैयारी कर लेते हैं। इसमें मैंने डाला है धनिया, जीरा, मेथी और सूखी मिर्च डाली है।
और ये ना मैंने तोड़ा नहीं है इनको, मिर्च मैं अलग से डालूँगी क्योंकि साग में जब मिर्ची साबुत आती है ना तो बड़ा टेस्ट आता है उसका। और तीखेपन के लिए डाल दी मैंने इसमें मिर्च का पाउडर। तो ये हमारा भुन चुका। यहाँ पे डाल देते हैं प्याज और इसको भी ब्राउन होने देते हैं। बाकी हल्दी और नमक हमने तभी मिला मिला दिया था उसमें साग में, जब हमने ना उबाल के उसमें दूसरा पानी डाला था तब। और इसको पका लेते हैं। और अपना जो हमारी आग है ना चूल्हे में, उसकी आंच को थोड़ा सा बढ़ा देते हैं, ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा। इसकी जो खुशबू होती है ना साग की, वो एकदम से ऐसी खुशबू होती है जैसे घी और मक्खन लगाया हो हमने इसमें। और बरसात का तो अब होना तड़का हो चुका है तो अब इसमें से उठाएँगे और यहाँ पे डालेंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, बस थोड़ी देर दो से तीन मिनट तक, ताकि जो भी हमारा तड़का है ना उसमें सारा घुल मिल जाए। तो ये देखिए बन करके हो गया तैयार। और ये देखिए फ्रेंड्स, आज भी बारिश हुई, दो दिन हो गए लगातार बारिश हो रही है, तो ये बारिश के बाद का है। और यहाँ पे देखिए मैंने कद्दू और खीरा लगाया था, अभी ना कुछ भी नहीं है ज़्यादा लगाया हुआ, बस यही दो बेल लगाई है। <laughs> और ये तो लोगों की है मक्की, और निचले खेत हमारे हमारे खेतों में तो अभी मक्की छोटी छोटी है, पर जब बारिश होती है ना तो बारिश के बाद का जो नज़ारा होता है ना बहुत ही प्यारा सा, बहुत ही खूबसूरत होता है। ऐसे लगता है ना पूरी धरती बिल्कुल साफ़ हो गई है और हरा हरा देखने को मिलता है हमें। तो आज का व्लॉग भी बस यहीं पे ख़त्म कर, फिर मिलेंगे आप सभी लोगों से एक नए ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय, जय माता दी आप सभी को।